तो देखो हमने class में दो gases law को उने पढ़ लिया फर्स्ट वन इस बॉइस लोग और सेकेड वन इस चास लोग तो आज का हम लोग का जो next heading है अब यह से gases law का आगे का continuous नहीं है तेट इस थर्ड गैस लोग देट इस गाल आज गे लुशेक्स लोग यह आपका third law पढ़ना है हमने boys law और चास लोग पढ़ लिये थे और उसके बाद हमारा जो next law आता है that is called as gay-lusex law चलिए तो gay-lusex law अगर आप थोड़ा सा यहां पर पढ़ना सुरू करेंगे तों कहां सेभी है प्ले तो मैं आपको यह भी बता रहा हों कि Isके अंचे में आपको सेव सी पॉंटीटी जरी करें और कौन-कौन से आपके ऐन्स कॉंस्टेट होदा है तो इस कीस नहीं सब्सार आपको एंद टेम्प्रेचर टेम्प्रेचर लिखा तो आपको एक री करोगे कि इस केस में कॉंस्टेंट क्या हो गया इस केस में एन इंड इस केस में आपको n टेमप्रेचर आपको हमेशा क्या रखना पड़ेगा इस से चाहिए क्वाइज रखना पड़ता है मैं नर्याख गवाज तो सबस्में इस behए कि हो पढ़ना क्या रहता है जब नमबर or implicit उसकेस में उसकेस में प्रेशरिस देरिकल क्रोपोर्शनल ऑपको त्यम्हीं होता है उसकेड देर्कलिति के आप्पोर्शनल्सनल्सerm टेंप्रेचर होता है तो इसको लिफते है कि at constant volume at constant volume pressure of a fixed pressure of a fixed pressure of a fixed amount of gas amount of gas amount of gas varies directly varies directly with temperature varies directly with temperature तो आपको सबसे पहले यह चीज़ ध्यान रखना है कि आपको यहां पर क्या में नहीं बताया कि कुछ नहीं यह आपको बेसिकलि पी और टी के विच में रिलेशन होता है और अगर आप एन और वी को कभी विक कॉंस्टेंट रखो तो उसकेस में जैसे जैसे टेंप्र प्रेशर आपको इंक्रीज होते जाएगा तो प्रेशर भी आपको क्या होगा वह आपको गैस का इंक्रीज होता जाएगा तो यह आपको क्या बोलता है गैसेस यह लुक्त के बारे में आपको छोटा से एक इंट्रॉट्स तो इसके लिए आपको ध्यान ज्यादा रखने की ज़ुरूत नहीं पड़ेगी तो अगर मैं इसको थोड़ा सा सिंप्लिफाय करो यह क्या दाएगा के इंटो टी इसकोल टू के इंटो टी जहांपर कि फीआपको है के क्या आपको यह आपको है प्रूपोर्ड इनलेटी तो पुरत पूर्चनलेटी तो इस तरह से आप प्रोपोर्शनेल्टी बोलो बात सही है, तो जैसे हम लोग गॉयल्स लॉव चाल्स लॉव का वे रिलेशन पड़े थे, उसी तरह से आपको गेलिस्ट लॉव कर रेलेशन होता है, इसके समें बोलता है कि अगर आप फॉन्स्टेंट वॉल्यूम पर वर कर रहे हो, और फॉन् सींपल सा चर् Margaret और यही आपके लिए थोड़ा सा important भी होता है इसके इलाभब बहुत ज़ादा इंपर्ट यह इसल कम आहरे नहीं डीक तो graph किस की मिन बतें आप को nuances की अerteलिध अलतीकि लिटे कि औरK att s 一直 होगा किरेकिक जमारा की और jáering धीर की एगर चलाई होके तो अगर यह आप देखोगे तो जैसे इसे घाल वावा वाव बढ़ाते जाओगे तो आपको पी का वैलु आप एगरिक करोगे ईक जफी सथ ध्यान रखना है कि इस ग्रफ को रॉपन है हमारा ब्दॐल Scottish किया distinguished at value यह आप इस ग्राप पर कहीं भी मूफ करोगी इस graph पे volume आपको क्या रहेगा, volume remains, volume remains हमेशा क्या रहेगा, constant रहेगा, volume remains क्या रहेगा, constant, और अगर volume constant होता है कभी, तो उस case में हम लोग उसको नाम देते हैं, isocore, उस case में हम लोग क्या नाम देते हैं, isocore, गर्व के नाम से जाते हैं, ठीक है, तो इसके लिए कोई निकत न अगर आपको वॉल्यूम कभी केस भी कॉंस्टेंट रहे उसको किस नाम से आते हैं आइसो को रुप कर्ब के नाम से जाते हैं अब हमारे पास जो मैं जो इंपोर्टन चीज पढ़ना है यह आपको भी प्लास में भी डिसकस केते हैं एक वो इस घ्राफ फ्लाफ यह यह अउनत्या व्लिंट्री ओ आपको ऊपको और वीट्री तो अपसे पूचाँ है कि बीवन बीट्री में क्या आप को रिलेशन होगा तो आपको यह समझ में आना चाहिए कि इसका अगर रिलेशन अब देखना शुरू करेंगे तो सबसे जादा वॉल्म होगा हमारा वी का उसके बाद किसका आएगा वी टू का उसके बाद किसका रिलेशन आएगा ऐसे हो गया थोड़ा सा एलेसिस कर लेते हैं मतरब आपको क्य है एक चीज़ समझना है कि जैसे जैसे हमारा वॉल्म बढ़ते जाएगा यह ग्राफ वर्ड्स आपको एक्स एकसिस आपको क्या होते जाएगा तो यह को बहुत इंपॉर्टेंट जी यह सिर्फ ऑफजर्वेशन है अब आपको बताता हूं कि ऐसा हमने कैसे यह कंप्रूट एक तो अगर मैं बोलू अगर मैं बोलू इस वॉल्म के कोर्सपोंडिंग मैंना टेंप्रेचर है टीवन इस volume के corresponding मेरा temperature है अगर T2 और इस volume के corresponding मेरा temperature है T3 बोलो सही है बात सही है तो क्या बता सकते हो कि temperature का relation हमारा क्या होगा तो आप बोलो कि एक सब T3 का value बड़ा होगा T2 से और उसका बड़ा होगा value T1 से अगर मेरा pressure constant हो यह जो कि वी और टी के बीच मेरे रिलेशन है तो आपको पता है कि अगर pressure constant होता है तो V is directly proportional कि सके होता है temperature से तो जिसका temperature बड़ा जिसके इसमें उसके corresponding volume बड़ा तो बता सकते हो T3 अगर बड़ा है T3 के corresponding volume कि आपको यहां पर क्या दिखेगा कि V3 is greater than V2 is greater than V1 क्या यह होता हो दिखेगा तो यह एक simple सा आपको relation ध्यान अपना है कि आखेर यह लुसेक्स लॉग किसकी किसकी बीच में relation देता है दूसरा चीए इसका graph कैसा आता है और अगर में volume को vary करो तो मेरा graph किस तरह से deviate करता है यह चाहिए आपको graph को read करने के लिए आना चाहिए ठीक है अगर हम लोग next law के तरफ move करें एक हमारा चोटा सा लाओ है इसका कहना बेहादी सरल होता है इसका कहना बेहादी सरल होता है कभी कोई बुक में टिप्रिकल इसका definition लिखा रहता है एक इसका कहना क्या simple होता है कि समझा दे रहाँ मां के चलो आपके पस कोई एक container है इक container आपके पास कोई अ है और मैं अगर बोलू कि हाँ अमारे आपको पास कोई same container आपको आपको container भी है अच्का सबसे पहली बात बता रहरा हूं कि आपको रोलाओ कि किस यह किस के बीच में relation यहें ये इन दोनों के बीच में क्या सो करता है अच्छा सब्सक्राइब अब तो आप इगर गया होगे कि अगर यह दो के बीच में कि तो आपको आपको ऐसा समझ में आई गया है इस आपको सिंप्विंट साथ लेते हैं उसका अब लोग लिखेंगे, क्यूंकि कहानी बड़ा सिंपल होता है, रिसके statement समझने कची होता है. इनका statement क्या होता है, कि अगर मान के चलूए ये दो कंटेनर है, इन दोनों कंटेनर का मैंने pressure constant रखा, मतलब same pressure पे दोनों container को रखा इन दोनों container का temperature आपको क्या है? same देखा अगर मैंने क्या है? pressure constant रखा या फिर pressure अगर same है और temperature भी दोनों container का same है तो इनका कहना यह है कि जिस container का volume ज़्यादा होगा उसमें ज़्यादा number of modes आपके क्या होगे? accommodate होगे मान के चलो कि आपको बोला जाए कि अगर यह A है, volume VB है मान के चलो आपसे बोला जाए कि इसका volume VA का VB से ज़्यादा है तो इसका मतलब A के अंदर जो भी modes होगे उसका भी value MV से क्या होगा? ज़्यादा होगा पहला तरीका जी present करने का दूसा तरीका क्या बोला जाता है दूसा तरीका यह बोला जाता है कि अगर आपके पास दो कोई container है अगर उनको same pressure और same temperature पर रखो तो अगर दोनों container का volume equal होगा तो उसमें equal number of mole of gas आपके रखे होगा और यही इसका exact आपको terminology होता है तो मैं पहले आपको इसको कुछिस करता हो की लिखने का कि इसका statement क्या आता है कि equal equal volume of all gas equal volume of all gas gas under same temperature same temperature and pressure occupy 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 equal number of equal number of moles of gas equal number of moles of gas तो यह क्या होता है आपको अधे गट्रुलाव का explanation होता है साइच समझ में आ गया होगा इसका यही काना है कि अगर आपका पेसर और टेमपेटर से हम रहा तो अगर आपके container रहेंगे तो इसके अंदर number of moles of gas जो आप रखोगे इसके N कर देने भी क्या होगा आपका सेम होगा तो यही चीज़ है तो अगर मैं इसको mathematically relate करना चाहूंग तो अगर मैं आपको वोलूं कि इसका mathematical mathematical expression क्या होता है तो इसका mathematical expression क्या होता है मैं आपको बड़ा सरव से बताता हूं इसका mathematical expression क्या होता है कि V is directly proportional to N V is directly proportional to N कभ ? When T and P remains when P and T remains constant when P and T remains constant होता है यही इनका कहना है और बहुत ही सबसे चोटा है इसका definition होता है अब थोड़ा से इसमें कुछ operation कर लिया जा है तो अगर आपकोगे तो मैं अगर यहां पे कुछ information यहां पे collect करूं आपको मान पे चलो था आपको कभी विदियागा और अगी अपको इसको यूस करने का ता अट तो क्जिए ओस करें टो आपको एंस को वीज़ा आपको हमेजिशा क्या होगा और यापको उपन पेस को कैसे एके मिखन करते है कि मांगे के चलो आपको ऀएक और बी कंटेनर को आपने सेंप ठीक है आपको बोला जा रहा है कि अगर मेरा अगर ए कंटेनर का मतलू एक चंटेनर कवल्यूम वी है इसमें एन नमर ऊफ स्कॉपिस अगर इस कंटेनर का व्लूम वी असे घठाट बढ़ा के मान पिछलो इंग्रीज़ करके वीडी के लेट गया तो उसकेस में मेरा यंबिक का value क्या होगा यह आपको बतागा है तो इस केस में अगर आपको V by N का ratio ये consonant है तो आप तो agree करोगे कि मैं इसको यह भी लिख सकता हूं कि V A by N A is equal to V B by N B लिख सकते हैं तो अगर मैं यहां से अगर मैं यहां से एन बी का value निकालों तो यहां से इसका इसली वेल्यू निकालते वे नजर आए तो यह इस बेसिस पर न हम लोग यहां से अगर आपको पता है कि अगर आपके पास यह formula यूज करना है तो तीन वेल्यू दिये रहेंगे और उसको यूज करके fourth value का आपको निकालना पड़ेगा तो यह this is all about किसके वारे ay THEY got two law के बारे में छोदा सा इंफरलिशन तो इसके बारे में आपको मैं लिक है तो जादा बताने की जरू आइर्ट रही है अब opp свodas अपड़ लेतें न थोड़ूज सएक आपके लिए काम का चीज होता है आगे जोंकर कुछ इसका एनलैसिस बोलोगे क्या एनलैसिस इसमें फड़ना है तो आपने क्या बढ़ा कि V is equal to k times है यह हमारा किस लॉस यह हमारा आए वेगाड्रो लॉस है यह ल्म होते के बलॉट है अगर आ आपको क्या होता है एमुहें अपको मुल्स औरBiralayko अपने पायक एक्ट्हक्या होता है कि यह होता है मांस कि ऑफ व शब्स्टांस यह आता है मांस औफ सब्स्टांस डिवाइड़ होता इसका मोलम to मोलर, इसने से रिप्रेजेंट करते हैं? W by capital M से रिप्रेजेंट करते हैं बonnแखर मैं इसको यहां पर यह देखाँ क्या मैं लिख सकता हूँ कि V is equal to K into n लिख सकता है नहीं? यहां पर लिखता है कि K into w by m का value लिख सकता है? तो गर मैं थोड़ा से इसको मैं यहां से लिख सकता हूं कि मोलर मास और सबस्टांस इसकोल टू के मल्टिप्लाइड बाइड डबलू गाइड इसमें तो कोई लिखने में विल्कुल लिख सकते हैं अच्छा आपने पढ़ा है कि मास पर इमिट वॉल्यूम यह किसी का निसा नहीं होता है आपको डेंसिट निजराएगा डी जहांपे कि डी आपको क्या है यह रिप्रसेंट कर रहा है कि यह किसको यह प्रसेंट कर रहा है कि यहां से एक इंपोर्टेंट पंुल्जन कभी कभी statement के आपको लिखा जा सकता है कि जिस gases का density जादा होगा उसका मोलरण मास जाता होगा या पर उल्टा ज तो यहां से एक statement मैं आपको लिख रहा हूँ density of density of a gas is proportional to is proportional to मोलर मास of the gas बड़ा सिंपल सा चीज है तो यह आपको बेसिकली सारे के सारे आपके gases लाग है जिसको कि कुछ हमने क्लास में किये और कुछ हमने आप इसको complete कर दिया तो इस बेसिस पे आपको इसको एक और जरूर देखें और यह आपको को relate करना आओ चाहिए जैसे अब मैं अगर fix summarize आपको कर दूं fix summarize अगर मैं कर दूं सबसे पहला चीजिए मैं आपको यह बात कर रहा हूं कि मैंने कौन-कौन से law है कौन-कौन से law है कौन-कौन से component constant है और किस किस कीज के बेज में हम लोग relation देखते हैं गेम लोग को पढ़ना है तो पहला law हमारा कौन सब्सक्राइब रिलेशन हमारा क्या था P इस इंवर्सलिट्री अधर ठीज में कर दो अरवियस इसके समय था कंस्टे किया है बेज चार्सलोग क्या था ये रिलेशन था वी और डी के बीच में और इसके समें अपको क्या है थार्ड आपको क्या है गे लुसेक्स लाओ तो यह रिलेशन किसके बीच में देता है प्रेशर और इसके समें अपको क्या रहता है और लास्ट में हमारा क्या रहता है और यह एक हमारा ओवर्विव एक बेसिक समय तयार वा किसका कैसे स्लूओ के बारे में इसको आप एक बाद करो इसके बाद हम दो इसके आगी कंटीनू करना शुरू करेंगे और हमारा नेक्स्ट टोपिक होगा आइडियल गैस एक्वेशन है थैंक्यों